तो नमस्ते, आत्मवंदन सभी सभी मास्टर्स को जो जुड़े हैं और जो भी जुड़ रहे हैं, बहुत बहुत आप लोग का आभार कि आप जुड़ते हैं। और हम ये 40 Masters के मैसेजेस जो C.ARUNA जी ने चैनल किए हैं 94-95 में, उस किताब का स्वाध्याय कर रहे हैं। और वो भी इस तरह की ये जो 40 Masters हैं उनका हर दिन हर सेशन में कोई एक आकर हमें उनकी जो प्रेरणा है या उस मास्टर ने क्या अपने जीवन में मुख्य बातें कही हैं या उनके जीवन में क्या-क्या संघर्ष रहे हैं, और ध्यानियों के लिए या सभी लोगों के लिए जो हम यहाँ पर अभी धरती पर हैं उनके लिए उनके क्या संदेश हैं। तो ये हम, उम, हर दिन जा रहे हैं, जान रहे हैं। और इसी श्रृंखला में आज Dr. Archana Dutta जो अहमदाबाद से हैं, आ, वो हमारे साथ जुड़ी हैं। वो एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट है, पीएचडी उनकी साइकोलॉजी में है, लेकिन एजुकेशन कैसे होती है, चाहे एकेडमिक एजुकेशन हो चाहे किस तरह हो, वो इसी में काम कर रही है अहमदाबाद में। और इसके अलावा उनका एक बहुत ही एक रुचिकर हॉबी है ट्रैवलिंग। तो मैं जब भी उनसे मिलती हूँ, चाहे 10 दिन में या हफ्ते भर में, तो वो कहीं गई होती हैं और वहां से वो बहुत सारी जानकारियां लाती हैं। तो आज Dr. Archana Dutta हमें Ravana, हमारे, हम छोटे थे तब से हमने राम Ravana राम Ravana यही सुना है। तो आज Ravan ji के क्या, आ, उनके क्या संदेश हैं उनके जीवन के बारे में, और ये अद्भुत चॉइस मुझे लगता है कि learning के हिसाब से ही शायद Dr. Archana ने, आ, की है। और over to you Dr. Archana, आप, आपका बहुत स्वागत, दिल से स्वागत, आपने समय निकाला हमारे लिए और Spiritual Spirals के इस मंच में आपका पुनः स्वागत है। Thank you and over to you ma'am.
Uh, नमस्ते। Thank you for making me part of this. और मैंने अपने हिसाब से हमेशा मतलब जब चूज करते हैं तो हमें लगता है हम आदि शंकराचार्य जी को चुने, रमना महर्षि जी को चुने, मतलब ऐसे लोगों को चुने, तो बिल्कुल मैंने फर्स्ट चॉइस में तो छोड़ ही दिया था। लेकिन जब आपने <laughs> दूसरी बार फिर से कहा तो फिर मुझे लगा कि ये समझने वाली बात है, मतलब इवन Ravana की बाकी लोगों की भी यहाँ पर बात हो रही है। वैसे तो वो आ, आ, काफी ज्यादा ज्ञानी थे, बहुत ही बड़े शिव भक्त थे, ये सब हमें पता है, लेकिन वही है कि हम एकदम से नहीं चुन पाते। फिर मुझे वही लगा, मैंने कहा शायद ये मुझे मौका मिल रहा है इसको एक्सप्लोर करने का, थोड़ा और समझने का। तो आ, मैं पहले मैसेज से ही शुरू करती हूँ। Thank you ये बुक इसको इसको चैनल करने के लिए और आ, इसको इस तरह से ऑर्गेनाइज करने के लिए Anuradha ji. So message from Ravan. Let every master coming up in meditation learn from my life.
My life tells primarily two important facts. First fact is that in 10 months, any meditator with a little simple knowledge can attain whatever I have attained, like bringing out Atmalinga. तो मैंने थोड़ा सा ये आत्मलिंग क्या है ये भी समझने की आज कोशिश की और आ, उसमें मुझे काफी सारी चीजें पता चली। Obtaining ample boons from Shiva etcetera. Atmalinga इसमें लिखते हैं जहाँ पे मैंने पढ़ा कि it's a soul of Shiva which is हम सब में हम सब में इसका एक अंश जो है, सो uh, वो है। There were many meditators along with me during my time, but I was so self indulging a person. ये बहुत इंटरेस्टिंग चीजें हैं, बहुत बहुत अच्छी लगी। I was so self indulging a person, मैं इतना ज्यादा अपने आप में अपने आप में ही कंप्लीटली खोया रहना, अपने आप के ही बारे में, अपने आप से ही सिर्फ लगे रहना अपने आप में। Self indulging a person that I exhibited to every person that I am a master of 10 heads. So बहुत इंपॉर्टेंट लाइन इसमें यह है कि I exhibited to every person, मतलब कि एग्जीबिशन पे रखना, किसी चीज को दिखाना। एक होता है कि भाई है, हम हम में कुछ है और वो लोग देख रहे हैं, तो लेकिन एक होता है एग्जीबिशन करना। एग्जीबिशन हम लोग इमोशंस का भी जैसे बोलते हैं बहुत बार, I I also use this term that people exhibit emotions. So आप एकदम एग्जीबिशन पे अपने इमोशंस रख देते हैं कि भाई आ, आ, या अपने अवार्ड्स हैं, अकम्प्लिशमेंट्स हैं, उनको आप हमेशा एग्जीबिशन पे रखते हैं। आप मतलब मैं भी, जनरल लैंग्वेज। सो हम लोग हमेशा एग्जीबिशन पे रखते हैं अपने इमोशंस को, अपने अवार्ड्स को, अपने अचीवमेंट्स को, कभी-कभी अपने प्रॉब्लम्स को बहुत कम लोगों के साथ, लेकिन एग्जीबिशन पे रखना मतलब कि जानबूझ के दिखाना, दिखाना चाहना, दैट इज एग्जीबिशन। तो I I exhibited to every person that I am a master of 10 heads. Um, these heads are my heads of awareness. But no other meditator was such an exhibitionist as I was. This is the second fact. So ये दो चीजें हैं कि उन्होंने ये लिखा है कि but, uh, I was so self-indulging a person, very self-indulging person. Second, no meditator, no, no one else was as exhibitionist as I was. और कोई इस तरह से नहीं अपने। So exhibition basically is the कहाँ से आ रहा है जो एग्जीबिशन का हमारा ट्रेट है, वो आ रहा है फ्रॉम ego, सो दैट हर हर कोई देखे कि मेरे पास क्या है और मैं हर किसी को जोर जोर से बताऊं कि मेरे पास क्या है। सो, वो एग्जीबिशन का ego का ट्रेट है। Indirectly Rama was my master. We designed our lives together. In this mission, we, he was perfectly successful, and I was so obsessed with myself that I have been immensely violent to many people. And that was the reason that my master Rama had to take the extreme step of killing me. So यहाँ पर एक उन्होंने खुद ही अपना डिफरेंस बताया है that Rama was my master, we designed our lives together. In the mission, in this mission, in, in his mission, he was perfectly successful. We know about uh, Ramchandra ji. But I was so obsessed with myself that I have been immensely violent to many people. And that was the reason that my master Rama had to take the extreme step of killing me. So, uh, यहाँ पर तो उन्होंने एक सेल्फ ऑब्सेशन बताया है, सेल्फ इंडल्जिंग बताया है अपना नेचर, एंड कैसे how Rama was perfectly successful in his mission वो बताया है। And so learn from me these three three things उन्होंने बताए हैं, बहुत ही अच्छे, बहुत बहुत मुझे ये अच्छा लगा इतना क्लियरली पढ़ के। एक उन्होंने बताया है कि self-importance is the greatest impediment to spiritual progress. Self-importance is the greatest impediment to spiritual progress. अब सेल्फ इंपॉर्टेंस को हम भाई कैसे समझेंगे कि I am the centre of universe जिसको बोलते हैं, एंड द होल यूनिवर्स,
मैं ही मैं, मैं ही मैं, तभी तभी तो उनके दस सर माने जाते हैं।
हाँ मैं ही मैं, हाँ हाँ दस सर माने जाते हैं बिल्कुल। तो आ, आ, तो एक दिन नव्या को मैं समझा रही थी, उसने मुझसे पूछा दस सर का मतलब क्या है मम्मी? आ, तो एक दिन मैंने पूछा <laughs> तो मैंने मैंने पूछा कैसे अब इसको समझाऊं, मतलब काफी सिंबॉलिक सी चीज है, दस सर तो ऐसे किसी इंसान के नहीं होंगे। तो मैंने उसको पूछा, मैंने कहा अच्छा जिसको बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है या बहुत हम लोग हैं जैसे हमें जो गुस्सा आता है तो एक सर में हम संभाल लेते हैं, अब जिसको बहुत गुस्सा आता होगा या बहुत ज्यादा होगा तो उसको दस सर चाहिए उतना रखने के लिए। <laughs> तो इस तरह से मैंने उसे एक बहुत ही सिंपल सी लैंग्वेज में समझाया था। तो वही तो वही सेल्फ इंपॉर्टेंस है, आ, मैं ही मैं हूँ, मैं ही बिल्कुल सेंटर ऑफ यूनिवर्स हूँ, सब कुछ मेरे इर्द गिर्द घूमता है और मैं जो करता हूँ वो इम्पोर्टेंट है, बाकी सब जो करते हैं वो उसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। तो उस तरह की जो थिंकिंग है, उस तरह का जो ego है, उस तरह का जो माइंडसेट है हमारा, तो है कि self importance is the greatest impediment उन्होंने लिखा है टू स्पिरिचुअल प्रोग्रेस। तो ये स्पिरिचुअली हमको आगे बढ़ने नहीं देगा। स्पिरिचुअल प्रोग्रेस में हमें बिल्कुल ये ये आई थिंक ये सार है, ये बिल्कुल हमारी स्पिरिचुअल journey के लिए फर्स्ट स्टेप है uh, कि सबसे पहले तो हमें इसी में से निकलना है, जिसको वैराग बोलते हैं। तो uh, विवेक से वैराग, और फिर उसके बाद हर तरह के लाइक्स डिसलाइक्स उन सब में से निकलना। तो ये बेसिकली फर्स्ट स्टेप है। और पूरे ड्यूरिंग द journey इसको मेंटेन करना, बार बार इस पे जाना कि हाँ ये मैं हूँ, मैं नहीं हूँ, ये मैं हूँ। तो सेल्फ इम्पोर्टेंस, इस पे ध्यान रखना कि भाई हम सेल्फलेस हो रहे हैं, सेल्फिश हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं। फिर है clarity is the dictator of your self importance. So ये समझने के लिए मुझे वही थोड़ा टाइम लगा कि clarity is the dictator of your self importance. तो clarity एंड सेल्फ इंपॉर्टेंस ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब एक जितना clarity जितना ज्यादा होगी सेल्फ इंपॉर्टेंस उतना कम होगा। तो ये इस तरह से हम इसे समझ सकते हैं कि जितनी clarity ज्यादा होगी हमें उतना सेल्फ इंपॉर्टेंस हमारा कम होता जाएगा, और वही आपका डिक्टेटर है सेल्फ इंपॉर्टेंस का। Clarity जैसे है उसी हिसाब से आपका हमारा सेल्फ इंपॉर्टेंस, मतलब ego बोल सकते हैं, बेसिक हमारी अंडरस्टैंडिंग की भाषा में हम लोग इसे ego बोल सकते हैं, अहंकार बोल सकते हैं। आ, तो जितनी clarity कम होगी उतना अहंकार ज्यादा होगा, उतना ego ज्यादा बना रहेगा, उतना एक एयर ऑफ एरोगेंस जिसको बोलते हैं वो बनी रहेगी आसपास में। तो clarity और सेल्फ इंपॉर्टेंस ये दो चीजें हैं, जितनी clarity है उतना वही डिक्टेट करेगी आपकी सेल्फ इंपॉर्टेंस को। And third point is beware of self importance and clarity. तो इन दोनों का ही ध्यान रखना है हमको। So clarity should be read as half knowledge. Last में लाइन की व्हाट इज clarity, तो हाफ नॉलेज उन्होंने लिखा कि it should be read as half knowledge. So beware of self importance and half knowledge. So अभी जितना जैसे हम बहुत देखते हैं uh, इसमें uh, एक हाफ नॉलेज का, हाफ बेक्ड नॉलेज का एक बहुत लोग, हम लोग भी यूज कर लेते हैं कभी चीजें। आज जैसे मैं इसलिए हम लोग बोलना चाहते हैं, वो देखते हैं कि भाई हमको नहीं आता है या बहुत थोड़ा सा ही पता है हमको Ravana के बारे में, सिर्फ जो Ramayana में है उतना ही पता है, उससे ज्यादा पता नहीं है। तो वही ये तो हाँ हमें लगता है कि नॉलेज नहीं है तो कैसे बोलेंगे। तो ये दो चीजें, तीन चीजें उन्होंने मेनली इस पूरे मैसेज में बताई हैं जो मुझे बहुत अच्छी लगी और I am feeling very thankful कि मैंने ये लिया आ, उनका मैसेज। आई थिंक <laughs> कहीं पर शायद होगा मेरे लिए भी इसमें। Self importance is the greatest impediment to spiritual progress. अपना इंपॉर्टेंस, अपने आप को नीचे नम रखना, सो बेसिकली नमता पे काम करना कि कितना नम हम हो सकते हैं। फिर थोड़ा सा मैंने उनके बारे में भी जानने की कोशिश की Ravan के बारे में। तो वही कि उनके पिता माता पिता कौन हैं, तो कैसे वो इतने, जब हम हमेशा से सुनते हैं, ये मेरे पापा भी कहते कहते हैं कि बहुत पहले वो कहते थे कि Ravana है लेकिन वो बहुत ज्ञानी थे, वो बहुत बड़े शिव भक्त थे। तो ये क्वेश्चन बहुत बार आया भी है मन में, पर कभी मैंने इस पे कुछ सोचा नहीं ज्यादा। मन में क्वेश्चन ये आया बहुत बार कि इतने ज्ञानी थे तो ऐसा काम उन्होंने किया क्यों, क्या किया, उनको हम बुरा क्यों बोलते हैं, और उनका हमेशा डिपिक्शन हर जगह एज अ नेगेटिव कैरेक्टर ही है। और हम अपने जब भी बात करते हैं तो हम बोलते हैं हमारे अंदर राम और Ravana दोनों हैं, तो पॉजिटिव और नेगेटिव वाली बात आ रही है फिर से, तो ज्यादातर उनका जो नेगेटिव कैरेक्टराइजेशन ही देखने में आता है। तो उसी को वही समझने, तो एक उन, उन उनके जो पिताजी थे ऋषि विश्रवा, सेज ऋषि विश्रवा, और माता जो उनकी थी कैकसी। तो जो जो उनके पिताजी हैं वो एक बहुत ही ज्ञानी, बहुत ही बड़े ऋषि थे, और जो उनकी माता है वो राक्षस कन्या है। तो उनकी माता जो है उनके उनके वो एक सोमाली राजा की कन्या थी, जो उन वो राक्षस कन्या है। तो जब उन्होंने जब उनकी शादी हुई तब जो ऋषि विश्रवा थे तो उन्होंने कहा कि इससे हमारे जो भी जो बच्चे होंगे उनमें राक्षस गुण आएंगे, माता के गुण आएंगे। तो तो जो थी ये कैकसी थी, तो उन्होंने कहा कि ये आ, मेरे लिए एक बच्चा तो ऐसा मेरा एक बच्चा होना चाहिए जिसमें कि सिर्फ आपके गुण आए। तो विभीषण जो है, जो उनके पुत्र हैं, तो उनके विश्रवा के जो पुत्र हैं विभीषण, उनमें नहीं है राक्षस गुण, तो वो ज्ञानी भी हैं और उनमें राक्षस गुण नहीं है, उनमें ब्राह्मण गुण। तो वही बताया है कि राक्षस गुण और ब्राह्मण गुण क्या है। तो जैसे विभीषण है, वैसे तो वो उन्हीं माता पिता का बच्चा है जो एक राक्षस कन्या है और एक ऋषि है, तो लेकिन Ravana भी उन्हीं का बच्चा है, लेकिन Ravana में जो है उसमें अपनी माता के गुण आए हैं, कैकसी के गुण ज्यादा आए हैं, और अपने पिता का ज्ञान तो आया ही है, क्योंकि इनके पिताजी ने उनको सारा वेदों का, शास्त्रों का ज्ञान दिया, पूजा का, जप तप का, हर चीज का ज्ञान दिया, लेकिन उस वजह से उनमें ये गुण भी हैं। तो आ, बाकी उनका जैसे दस सर उनके जो बोले जाते हैं, तो उसमें एक मैंने ये भी सुना है कि जैसे उनके मतलब जो दस सर हैं वो उनके आ, चार वेद और छह शास्त्र जो हैं वो भी आ, बताते हैं, ये मैंने सुना हुआ है। तो उसके अलावा जैसे एक और भी मुझे बताया किसी ने कि जैसे उन्होंने शिव तांडव जो लिखा है स्तोत्र, जैसे कि है जटाटवी गलज्वल जो है, उसका जो बीट है, उसका जो एक रिदम है पूरा, और फिर जो एक तुलसीदास जी ने Ramayana में लिखा है नमामि शमीशन शिव रुद्राष्टक, तो वो जो श्री रामचंद्र की तरफ से है वो, तो वो उनका भी जो रिदम है दोनों का वो बहुत ज्यादा डिफरेंट रिदम है। तो एक पता चलता है कि it is coming from aggressive aggression जो जटाटवी गलज्वल है, और एक जो नमामि शमीशन है वो it is coming from devotion and it is coming from power, it is coming from faith and devotion. तो वो दोनों का एक वो भी पता चलता है। ये भी मुझे एक जन ने, किसी ने मेरे से बात की, मेरी फ्रेंड है, तो उन्होंने बताया कि वो भी एक डिफरेंस पता चलता है कि हु इज द रच, किसने रचा है वो, तो वहां से पता चलता है दोनों का डिफरेंस। तो आ, तो ये है। बाकी पर्सनली हाँ मुझे, मैं इतना समझ पाई हूँ इस पूरे मैसेज में कि जैसे हम उनको ये Self-importance का बेसिकली बहुत ये है, चेक रखना बहुत जरूरी है कि हमें लगता है कि हम बच्चों को सिखा रहे हैं, हम ले जा रहे हैं, इसलिए वो सीख रहा है, हम कर रहे हैं, तो हाँ ये सब चीजें आ भी जाती हैं। बट हाँ उसी उसी में से निकलना, <laughs> बार बार उसको अपने अपने में से निकालते रहना, शेड करते रहना, सो यही journey है प्रोबेबली। Clarity, अपनी Clarity पे चेक रखना, ये दो मेन चीजें उन्होंने कही है, Self-importance एंड Clarity पे चेक रखना। तो that is only that is only which will decide your spiritual progress. तो वही है, और वो सेल्फ हम खुद ही कर सकते हैं, दैट इज सेल्फ चेक ही जरूरी है उस पर, वो हमें कोई और नहीं बता सकता। ना कोई बताएगा भी तो मोस्टली हम लोग सुन नहीं पाते हैं, आ, उतनी सुनने की क्षमता होना वो भी एक आ, है, इम्पोर्टेंट है कि हमें कितनी क्षमता है कि हम अपना, कोई हमें बोल रहा है तो हम सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं। तो ये दो चीजें हैं जिसपे सारा रहा। और काफी मैंने आज पढ़ा भी, सुबह से मैं पढ़ रही थी आज, तो मुझे बहुत खुद भी बहुत अच्छा लगा। <laughs>
जी मैम। तो अर्चना जी आपने अच्छे से ये वैसे बहुत ही मतलब छोटा चैप्टर है Ravan ji का, और आपने सही कहा कि आपने चुना तो ये हमारी learning, आपकी learning, सभी की हमारी learning है, क्योंकि हम हर जगह से सीख सकते हैं। और चाहे Ravana का पात्र हो, र, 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 मतलब राम जी का पात्र हो या जैसा भी, तो अ, लेकिन इस चर्चा को हम आगे बढ़ाने से पहले अ, थोड़ा सा दो तीन मिनट का या चार मिनट का हम ध्यान करेंगे, आंखें बंद करके, कि Ravana जो बोल रहे हैं Clarity के बारे में, और कि हम स्पिरिचुअलिटी में यही सबसे बड़ी एक मतलब जैसे कि एक इम्पेडिमेंट है या एक आ, हमारे लिए एक मील का पत्थर साबित होगा कि हम कैसे विनम्र रहें और फिर भी सीखते रहें, तो उस वो अपने जीवन में हम अपनाएँ। तो इस संदेश के साथ हम दो तीन मिनट आँखें बंद करके ध्यान करेंगे और उसके बाद चर्चा को आगे बढ़ाएँगे। तो आँखें बंद करें, मैं छोटा सा म्यूजिक तीन मिनट का लगाऊँगी। आज हमने Ravan ji का मैसेज सुना है। आँखें बंद और सांस पे ध्यान, हाथों को गोद में रख लें। इस किताब के स्वाध्याय में एक कुछ ऐसी ऊर्जा है कि हम उस मास्टर से जुड़ जाते हैं और वक्ता ही नहीं, हम जो यहाँ सुन रहे हैं, इसलिए उस संदेश को गहरी तरीके से अपनाने के लिए दो मिनट का ध्यान।
पाई पूरा तो मुझे और वापस देखना पड़ेगा, ऑडियो सुनना पड़ेगा। मैं चाहती हूँ कोई और बोले तो मुझे भी थोड़ा सा बैक उसका इंफॉर्मेशन मिल जाए।
जी मैम, तो मैं बस वो स्क्रीन लोड कर देती हूँ। बेसिकली वो बहुत छोटा चैप्टर है मैम, और मुख्यतः जो आ, मतलब मुख्य वैसे तो काफी मतलब अर्चना जी ने बताया है, लेकिन ये तीन पॉइंट उन्होंने हमें ध्यानियों के लिए लिखा है कि हम ध्यान और ज्ञान की जब आगे बढ़ते हैं तो ये मुख्य बातें हमें जो क्या हम नहीं करना चाहिए और क्या हमें करना चाहिए, जैसे डोंट्स एंड डूज बोलते हैं ना, तो कि Self-importance ना हो, और Clarity रहे। खैर अर्चना जी दो वाक्य और बोल देंगी। तो इन्होंने पूरा एम्फेसिस भी इसी पे रखा, अर्चना जी ने भी अपने जो आप उन्होंने कहा। वैसे भी उनका एजुकेशन बैकग्राउंड है और मुझे लगता है तभी ये वाला चैप्टर उनके पास गया <laughs> या उन्हें चॉइस करना पड़ा। ये है। और उन्होंने राम को अपना master, Rama was my master ये लिखा है। तो ये भी बड़ी बात होती है भाई, जिनसे लड़ाई हुई उसको ही कहना कि वो मेरे मास्टर हैं, तो ये भी तो एक विनम्रता की ही एक पहचान।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी मैम। शायद अन्नपूर्णा जी, नमस्ते मैम। अन्नपूर्णा जी आपको शायद बोलना।
आत्मवंदन को बहुत अच्छा लगा। अर्चना जी से सुनना भी अच्छा लगता है। मतलब उन्होंने कितना रिसर्च किया, बियॉन्ड द बुक जाकर सब कुछ रिसर्च किया, तो वो बहुत अच्छा लगता है। और आज आपको भी बधाई हो, हम सबको बहुत सारे नए मास्टर्स जुड़े हैं, तो बहुत अच्छा लगता है कि सबकी बातें सुनने के मिलेंगे, क्योंकि मेरा व्यू पॉइंट अलग होगा, उनका व्यू पॉइंट अलग होगा, सब सुन के हम इवॉल्व होंगे। और रावण देखिए, हमें इतने सालों बाद भी विलन, हम विलन समझते हैं, उसको भी पढ़ने का महत्व है। ये कितनी बड़ी बात है, ऐसा नहीं कि सिर्फ राम को ही पढ़ रहे हैं। ये मुझे एक अभी आप ध्यान करवा रहे थे तो बहुत अच्छा लगा। और सेल्फ इम्पोर्टेंस जितना देना है जितना नहीं देना है, बहुत तीन लाइन है। स्वार्थ, स्वार्थी बन जाने से पहले हमें मुड़ना चाहिए। कुछ तो इम्पोर्टेंस है, शरीर का ध्यान रखो या फिर हाइजीन रखो या खुद की जितना जरूरत है उतना, लेकिन वो थोड़ा सा भी ऊपर उठता है तो फिर आ, जैसे अर्चना जी ने बोला कि विनम्रता अगर नहीं है तो हम एक पॉइंट भी स्पिरिचुअलिटी में आगे नहीं बढ़ सकते। ये क्लियर मैसेज था इसमें। और उनकी देखो वो लाइफ तो डिजाइन था उनका, उनको वही रोल करना था, लेकिन उनको अंदर से ज्ञान था, मेरा गुरु या मुझे Teacher बन के आए राम। वो कितनी अच्छी बात है। वो यही समझ के पूरा जीवन जी रहे होंगे, मुझे ऐसे ही रोल, जैसे फिल्म में विलन को मालूम है मैं ऐसा रोल कर रहा हूँ, फिर भी वो रोल कर रहे हैं एक्सेप्टेंस के साथ कि सामने वाले को उठाना है। तो हमें भी ये सब सीखना है, हम क्या रोल कर रहे हैं, हमें क्या रोल मिला है, वैसे ही आगे बढ़े ध्यान में, ज्ञान में। और ये भी अच्छा लगा, ध्यान शुरू किया आपने, अ, बहुत बढ़िया लगा। आपने जो म्यूजिक चलाई, शुद्ध हो गए हम, शुद्धि हो गई। Thank you ma'am. आगे और लोग, धन्यवाद।
जी मैम, बस Rita ji thank you so much ma'am. आप अपने शब्दों में जब कहते हैं तो वो आपके लिए भी एक किस्म से यू ओन इट अप होता है। जैसे अर्चना जी हमें बताएंगे, लेकिन जब आपने अन्नपूर्णा जी अपने शब्दों में कहा तो then that makes it true for yourself, right? तो Teacher लोग ऐसे ही हमें समझाते हैं <laughs> कि हमने क्या सुना, टेक अवे क्या था।
तो रीटा मैम जस्ट आपके आ, सुनने के लिए, आप वैसे तो वीडियो में सुन लेंगी, तो एग्जीबिशन उन्होंने शुरुआत में ये भी कहा है कि लाइक Ravan ने ये एक्सेप्ट किया है आ, कि मैं एग्जीबिशनिस्ट था। ये वर्ड मतलब कि मैं दर्श मतलब दूसरों को दिखाता था कि मुझमें ज्ञान है, यानी कि ज्ञान उस उनके लेवल में और भी कई लोगों के या मास्टर्स के होंगे, आ, लेकिन उन्होंने हर समय उसे दर्शाया कि मुझे ज्ञान है। लेकिन कई लोग उनके आसपास थे जो उतने ही ज्ञानी थे, लेकिन उन्होंने उसका एग्जीबिशन यानी उसको पर, प्रदर्शित नहीं किया। तो ये भी उनकी एक बहुत बड़ी सीख है हमारे लिए कि जी हम में ज्ञान है, आ, पर उसे भी आवश्यकता होने पर उसको किस तरह से बोलना है वो भी हमें एक ज्ञानी और ध्यानी के रूप में हमें ये समझ में आता है। और आज मैं जैसे अन्नपूर्णा जी का विशेष आ, आ, मतलब स्वागत करना चाहती हूँ रूबी जी का और अनुपमा पटेल। आ, हम लोग वैसे तो सभी लोग मिल चुके हैं स्पिरिचुअल टैबलेट के प्लेटफॉर्म में, पर आज आप लोग यहाँ पर जुड़े हैं तो आपका विशेष विशेष थैंक यू, वेलकम. और अर्चना जी, शायद आपका ही एक सेशन ऐसा था कि Ravan ji के सेशन में सब लोग आए <laughs> और आपका ज्ञान सुना। तो संयुक्ता पल्लवी जी भी एक एक दो दो सेशन में आए हैं पहले भी, तो उनका आप पुनः जुड़ती रहेंगी तो बहुत अच्छा लगता है हमें। और जो लाइव सेशन हो रहा होता है हम एक अलग फोकस से सुनते हैं, लाइव सेशन का वो मतलब होता है। जी रूबी जी धन्यवाद। हाँ, इसके अलावा कोई और कुछ बात जोड़ना चाहे तो?
अर्चना जी, मैं एक एक चीज पूछना चाहती हूँ। आपने बहुत क्रिटिकली इसको स्टडी किया है, तो आपके अनु, मतलब आपके एनालिसिस जो है उसके अकॉर्डिंग आप Ravan को किस लेवल पे देखते हो?
मैं पर्सनली मैं बहुत ही I am I am a person जो मैं नॉलेज को बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ और इस इस हिसाब से मैं उन जो है Ravan, मेरा शुरू से ये क्वेश्चन मुझे बहुत पहले से था।
Yeah.
आई थिंक ये उसका आज कुछ मुझे वो मिला है। एक बहुत पहले से मैं ये सोचती थी कि वो इतने ज्ञानी थे, फिर ऐसा क्यों किया उन्होंने। वो ये हमेशा मैंने उनको ऐसे ही देखा है, पहली लाइन उनके लिए हमेशा मेरे मुंह में मन में यही आई है कि वो इतने ज्ञानी थे, वो इतने भक्त थे, फिर उनसे ऐसा हुआ। तो मतलब हम सब उनको उस तरह से देखते हैं, हम उन्हें कोई भी उनकी पूजा नहीं करना चाहता है या कोई यू नो उनसे कुछ ज्ञान नहीं प्राप्त करना चाहता है। तो मुझे ये लगता है कि हाँ मतलब ज्ञान है, लेकिन वही आज ये मुझे समझ में आया कि एक life design भी उनका ऐसा था, यही करना ही था उनको। और सब मतलब इतने ज्ञान के बाद अपना life design तो उनका वही फॉलो हुआ जिसके लिए वो आए थे। तो लेकिन ये है कि हाँ जी।
हाँ, मैंने जो सुना था कि Ravana और उनके मतलब अजय विजय जो थे ये, तो इन लोगों को चॉइस दी गई थी कि आप ज्यादा जन्म लेके पृथ्वी पे ज्यादा समय तक रहना चाहते हो या कम लाइफ्स में आप बार बार मेरे हाथों मरना चाहते हो। तो उन्होंने ये चूज किया कि मुझे कम जन्म चाहिए लेकिन आपके हाथों मरना और मुक्त होना, ताकि मैं जल्दी से जल्दी आपके पास वापस आ सकूं।
अच्छा राइट। हम्म। हम्म।
मुझे ये चीज बहुत टच करती थी कि इतना समझदार होने के बावजूद उन्होंने जो अपने ज्ञान का या प्रदर्शन किया या गलत काम किए, तो इसके पीछे भी मुझे ऐसा लगता है कि कोई लेसन लेने के लिए उन्होंने ऐसा प्लान किया, या मतलब यहाँ मैं थोड़ा सा इसलिए मैं सुनना भी चाहती थी, खैर मैं सुनूँगी ऑडियो में, तो मतलब मैं इसीलिए आपसे पूछ रही थी कि आपको आ, मतलब उनकी क्या चीज सबसे ज्यादा टच की।
उनके ज्ञान।
हेलो मैम, मैं कुछ बोलूं?
हाँ
हाँ जी।
Hello.
जी, हाँ जी पद्मा जी करिए।
Hello.
हाँ जी।
Archana ma'am, with your permission मैं कुछ बोलूं?
अरे प्लीज प्लीज मैम, आप बोलिए, मैं तो हार्डली आई नो एनीथिंग।
मुझे Ravana कैरेक्टर। Thank you.
<laughs> हाँ जी।
नहीं नहीं, मैं आप सभी को आज बहुत सुंदर सा एक वीडियो भी शेयर करूँगी। आप सभी सुने होंगे और देखे भी होंगे ये सीरियल डिस्कवरी ऑफ इंडिया। हम जब छोटे थे तब आता था डीडी नेशनल पे।
हाँ। हम्म।
जवाहरलाल नेहरू का बुक है, इस पे सीरियल बना था।
हम्म।
उसमें देखिएगा Ramayana, उसका एक मैं छोटा सा स्क्रिप्ट आपको भेजूँगी।
जी।
Ravana का मृत्यु जब हो जाता है, राम राम जी अ, लक्ष्मण को बोलते हैं, तो उनसे जाके आप शिक्षा लो, आप शिक्षा लो।
हाँ, यस, यस।
तो लक्ष्मण ऐसे ही रह जाता है, Ravana से मैं क्या शिक्षा लूँ, वो तो दुष्ट राजा है बोलते हैं। तो रा, राम बोलते हैं Ravana से बड़ा ज्ञानी कोई नहीं है। लेकिन अ, लक्ष्मण में भी थोड़ा अहंकार रहता है ना। लक्ष्मण जाके ना उसके पैर के मतलब सर के सर के पास बैठ के हाथ जोड़ के अ, बोलता है, ख- बैठते हैं। तब Ravana कुछ भी नहीं बोलते हैं। अ, राम तब इशारा करते हैं, नहीं तुम उनके पैर के पास बैठ बैठो और हाथ जोड़ के अ, बैठ जाओ। तो Ravana लक्ष्मण पैर, पैर से अ, हाँ, सर के तरफ से पैर के तरफ आ जाते हैं। तब वो बोलते हैं कि एक इंसान को कभी भी अपनी जीवन में अहंकार नहीं होना चाहिए। वो बोलते हैं हमें लास्ट।
देखिए, जब वो मृत्यु के सज्जा में भी थे तभी Ravana को ये था, अहम भाव था कि मैं अभी भी राजा हूँ। जब उनके सर के पास मतलब वो बैठे, राजा के हिसाब से कोई नहीं हो सकता, राजा के नीचे ही सब हो सकते हैं। तो जब रा, लक्ष्मण ने रा, रा, Ravana के पैर के पास आए तभी वो ज्ञान देने के लिए तैयार हुए कि मनुष्य का अहंकार ही उसका पतन का कारण होता है। और Ravana का यही दर्शाते, मतलब वो कैरेक्टर नरेट करने के लिए वो प्ले, मतलब वो भी जो भी बोले आप डिजाइन किए हैं कि वो इतना ज्ञानी है। हम दो कैरेक्टर देखते हैं, एक दोनों अहंकार के सिंबल हैं, दोनों अहंकार, दोनों ही पतन के, उनका अहंकार ही उनका पतन है। एक Ravana है जो ज्ञानी है, इसीलिए बोलते हैं Ravana जान के उसके अहंकार की वजह से उसका पतन हुआ। और दुर्योधन का ज्ञान नहीं था, वो अज्ञानी है, उसे कुछ नहीं पता, सिर्फ उसका अहंकार ही था। तो दोनों ही अहंकार का ही प्रतीक थे। हर समय में एक अहंकार का प्रतीक एक एक व्यक्ति को रिप्रेजेंट करता है और वो Ravana है। जितना भी आप में ज्ञान क्यों ना हो, ज्ञान का भंडार आप क्यों ना हो, आप जितना भी कर लो, लेकिन आपका अहंकार ना आपका पतन का कारण होता है। वो Ravana का कैरेक्टर मैं मैं पर्सनली, ये मेरा व्यू है, कि मैं नहीं कह रही हूँ कि ये मैसेज कुछ है, लेकिन मेरा पर्सनल व्यू है ये है मैं कि अपना अहंकार जो रहता है, अहम भाव, मुझसे बड़ा ज्ञानी कोई नहीं है, मैं ही सब जानता हूँ। जब हम उस स्थिति में जब आ जाते हैं ना, हमारा हर तरफ से ग्रोथ बंद हो जाता है, हर तरफ से। और हमारा जब ग्रोथ बंद होता है तब हमारा फॉल डाउन स्टार्ट वही होता है Ravana की जिंदगी में। और वो Ravana का कैरेक्टर वही ही दिखाता है। और अहंकार में आप देखिएगा, हम कभी भी सही चीज का आ, निर्णय नहीं ले पाते। जितना भी परिस्थितियां आपको आ, चारों तरफ आ, बताना की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपके अहम जो है इतना ढक देता है आपको, आप इतना आपकी बुद्धि को ढक देता है। आपका अहम जो है आपको बुद्धि विवेक को इतना ढकता है कि आप उस बुद्धि से कभी भी उपयोग नहीं करते हो। सिर्फ आपका मन और अहम के साथ रह के, आपके मन में तो पहली चीज उठती ही, ही अहम है। मैं चीज जो है वो तो मन का पहला उत्पादन, मतलब पहला शब्द ही अहम है। ego जो है, अहम ब्रह्मास्मि का जो अहम रहता है, वो ego जो रहता है, वो जब रहता है ना, तब हमारा बुद्धि कभी भी काम नहीं करता।
इसीलिए Ravana का वो कैरेक्टर जो है वो दर्शाता है कि हमें हमेशा हमारे अहम को दबा के रखना है, अहम को दबा के रखना है, तब हमें कुछ हो ना हो, लेकिन वो विनम्रता हमारे जीवन का हर चीज का सफलता का कारण बन बन सकती है। ये मेरा पर्सनल व्यू है मैम। Thank you. मैं आज आप सभी को वीडियो शेयर करूंगी, मेरे पास मैं बहुत दिनों बाद पहले देखी थी, आज youtube में फिर से सर्च करके आपको भगवत गीता में भेजूंगी। आप प्लीज वो कन्वर्सेशन सुनिएगा, इतना अच्छा कन्वर्सेशन है हर कोई। Please thank you ma'am सुनने के लिए।
जी Thank you ji, thank you so much Padma ji. आप आ, हर चीज को इतना क्लियर कर देती हैं, तो थैंक यू। मैं बस मेरे मैंने पहले देखा नहीं, आ, ये आ, अर्चना जी ने जो ये आत्मलिंग इस वाले चैप्टर में आ, है, तो वो उसकी कोई फोटोग्राफ भेजी थी। मैम अर्चना जी, आप मैं अब दिखा रही हूँ, तो इसको कुछ आपने बताना था या कुछ करना था इसको?
ये मैं इसमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड ये मैंने आत्मलिंग जो उन्होंने मैसेज में लिखा है कि आई अटेंड आत्मलिंग, तो आज मैंने पूरा दिन आत्मलिंग के रिसर्च पे <laughs> डाला था, मैं अपने बहुत कुछ समझ नहीं पाई हूँ। मुझे ये समझ में आया कि गोकर्ण में जो आ, मंदिर है वहां पर तो तो ऐसा हुआ कि Ravan ji ने शिव जी की पूजा की आत्मलिंग के लिए। तो जब शिव जी ने उनको एक, एक पहली बार तो उन्होंने दिया नहीं, पहली बार जब वो सफल हुए पूजा में तो विष्णु जी ने सोचा कि ये तो प्रॉब्लम हो जाएगी, तो उन्होंने उनके जाके उनमें थोड़ा सा माया डाल दी, तो उन्होंने आत्मलिंग की जगह पार्वती जी को मांग लिया। तो विष्णु तो उन्होंने कहा कि ठीक है कोई बात नहीं। तो उसके बाद में जो नारद हैं तो वो जाके उनको बताते हैं कि वो तो जो पार्वती की बात कर रहे थे वो वो तो कोई और है, वो पाताल में रहती हैं। तो वो पाताल में जाते हैं, वो उनसे शादी कर लेते हैं और वो कोई और होती हैं। फिर वो घर पहुंचते हैं तब उन्हें समझ में आता है कि ये तो मेरे साथ इन लोगों ने खेल कर दिया, मैं तो आत्मलिंग लेने गया था और ये सब स्टोरी तो अलग हो गई। तो वापस वो फिर तपस्या करते हैं, तो फिर शिवजी उनसे खुश हो जाते हैं। तो शिवजी का ये एक बहुत ही ऑब्जेक्टिव उनका भाव है कि वो चाहे फिर Ravana है चाहे कोई भी है, जब तपस्या से खुश हो जाएंगे तो वो वर दे देंगे, फिर बा, बाकी बाद में विष्णु और बाकी लोग संभालते हैं। तो फिर शिवजी उनको वो दे देते हैं आत्मलिंग, और वो कैलाश से लेके जब अपने जा रहे हैं अपने वहां पर, तो रास्ते में वो शिवजी ने उनसे कहा है कि अगर आपने उसको नीचे रख दिया तो वो वहीं रह जाएगा, फिर वो आप वहां से नहीं उठा पाओगे। तो और ये Ravana का रिचुअल होता है कि वो रोज शाम को वो पूजा करते हैं। तो तब फिर वापस गणेश जी और सब लोग मिलके ये माया करते हैं कि थोड़ा शाम सा हो गया है तो उन्हें पूजा करनी होती है तो वो नीचे नहीं रख सकते। तो वो गणेश जी वहां से ब्राह्मण का बच्चा बन के आते हैं अपने गाय गाय के साथ में। तो वो उनको पकड़ा दे, पूछते हैं कि आप पकड़ोगे, मैं पूजा कर लेता हूँ, तब तक आप ये पकड़ के रखोगे, मैं इसे नीचे नहीं रख सकता। तो बोलते हैं ठीक है, वो नीचे रख देते हैं। फिर उनका ये होता है कि मैं आपको तीन बार बुलाऊंगा, आप आ जाएंगे तो ठीक है, नहीं तो मैं इसे नीचे रख दूंगा। तो जब गणेश जी बुलाते हैं तब तक वो नहीं आ पाते हैं, तो गणेश जी उसे नीचे रख देते हैं शिवलिंग को, आत्मलिंग को। और फिर उसके साथ में, उनके साथ में जो गाय होती है वो और वो लोग दोनों चल पड़ते हैं। तो तब Ravana भाग के वहां पहुंचते हैं और गाय का कान उनके हाथ में आता है सिर्फ। तो वो गोकर्ण जो है कर्नाटक में, अब ये मैंने आज सारे दिन में पढ़ा है, तो जो गोकर्ण है कर्नाटक में, तो वहां पर ये इसीलिए गोकर्ण गाय का का, कान, तो ये उनके हाथ में आता है। तो वहां पर वो इसकी ये जगह है। और फिर वो उस वो शिवलिंग उन्होंने वहां रख दिया। अब वो उठा नहीं पाते उसको Ravana. तब Ravana उस शिवलिंग को महाबलेश्वर का नाम देते हैं कि महाबली शिवलिंग है ये, इसे कोई उठा नहीं पा रहा हूं मैं बिल्कुल। आ, लेकिन उठाने में कुछ तो वो टूटता है, कुछ कुछ होता है, तो उसके बहुत दूर दूर उसके पार्ट्स गिरते हैं। तो ये जो कर्नाटक में इसके आत्मलिंग के पार्ट्स कहीं कहीं अलग अलग गिरे हुए हैं और उसके मंदिर हैं कुछ, शायद पद्मा जी ज्यादा बता पाएंगे। तो आ, फिर मैं ये कोशिश कर रही थी कि आत्मलिंग होता क्या है, तो मुझे ये ढूंढते ढूंढते ये मिला कि ये तैत्तिरीय आरण्यका में ये एक है वर्स है जिसमें इन्होंने ये बताया है कि भाई it is Shivling in human body as per our Vedic understanding, that is Atmalinga. तो ये जो पोस्चर उसका है ये वाला वो पिक्चर में, तो ये यहाँ से इस गर्दन के इस पार्ट से शुरू होता है जहाँ पे उसमें पिक्चर में दिया हुआ है, और ये यहाँ से हार्ट पे आता है। जब हम इसे यूं रखते हैं और ऐसे रखते हैं और यहाँ पे रखते हैं तो ये हार्ट में आता है। तो इसका ये जो पार्ट है ये शिवलिंग है एक तरह से, और ये हार्ट हमारा इस तरफ थोड़ा सा है। और जब हम शिवलिंग पे पानी डालते हैं तो वो हार्ट पे जाता है, एंड पानी इज नारायण, ठीक है। तो और हार्ट का जो कंपोनेंट है वो पानी का है, पानी ब्लड है उसमें ज्यादा। तो इसीलिए उसमें ये भी लिखा था कि रुद्राभिषेक जो किया जाता है उसका कारण ये होता है कि इस तरह से आप नारायण को अपने मतलब and and heart is the seat of manifestation of consciousness in the human body. ये भी आ, मैंने पढ़ा कि आ, Heart which is the seat of the manifestation of pure consciousness in human. जो कॉन्शियसनेस है वो हार्ट में है, जो ह्यूमन, क्योंकि जब आप देखें जब बर्थ होता है बच्चे का तो डॉक्टर्स उस समय यही चेक करते हैं कि हार्ट हार्ट बीट आ गया है। यहाँ से पूरी स्टोरी फिर आगे शुरू होती है। फिर जहाँ हार्ट बीट, फिर जहाँ पे अबॉर्ट्स अबॉर्ट हो जाते हैं कभी बच्चे शुरुआती महीनों में, तो वही होता है, एक ही चीज होती है, हार्ट बीट बंद हो गई है। लेकिन आप उनसे जब पूछिए कि क्यों हो गई है, तो उसका कोई एक्सप्लेनेशन उनके पास नहीं होता है। मेडिकल में इसका एक्सप्लेनेशन नहीं है कि हार्ट बीट कैसे आ रही है और क्यों बंद हो जाती है बच्चे की। तो which is very interesting to know कि ये चीज हम नहीं समझ पाए हैं। सो, ये seat of consciousness in human body है। तो ये पूरा कुछ कनेक्शन है जो मैं बहुत ज्यादा नहीं समझ पाई हूँ आज के दिन में, बट हाँ मैं जरूर इस पे आगे अभी स्टडी करूंगी। और।
जी। अब और किसी को कुछ कहना हो, वरना हम इस सेशन को एंड करेंगे।
Thank you Anuradha madam और अर्चना मैडम, बहुत बढ़िया क्लास था, बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके बताया अर्चना मैडम ने, पद्मा जी ने भी बहुत बढ़िया बताया।
Thank you जी।
Thank you, thank you, thank you सभी को आत्मवंदन।
नमस्ते, नमस्ते मैम, थैंक यू संगीत, संयुक्ता जी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन 5:30 को। कल रूबी जी लेने वाली हैं हमारा सेशन। और thank you, thank you Archana ji, पुनः very thank you Padma ji, as usual उन्होंने इतना क्लैरिफाई किया। सभी को धन्यवाद। और कल साढ़े पाँच, थैंक यू मधुलिन जी, रीता जी, अन्नपूर्णा मैम, सभी को thank you,
Thank you.
Thank you सभी को,
Thank you.
thank you, thank you,
सभी को आत्मा।
Thank
bye bye bye.